Hello children, आज हम लोग सीखेंगे algorithm and flowchart के बारे में, algorithm क्या होता है, कैसे work करता है और flowchart क्या होता है, सबसे पहले start करते है algorithm से, algorithm क्या होता है, algorithm is a set of step-by-step instruction that describe how to perform a task, मतलब कोई भी काम को हम कैसे करेंगे एक केब एक step को लिखना, या यह भी हम लोग इंग्रिष में एक के बाद एक new step को लिखेंगे, वही algorithm कहल आता है, process का flow बताता है कि कोई काम को कि step के बाद क्या step लेंगे किसी काम में, फिर उसके बाद next step क्या होगा, कोई भी एक काम कर रहे है तो उसको process करने के लिए step by step guide जो करता है, वो कहलाता है algorithm, एक example देखते हैं इसके लिए हम लोग, like हमारे पास एक process है to make Maggie, process to make Maggie में सिबसे पहला step क् हम लोग start करते है, start step 1 में गया है, start algorithm में हमेशा step 0 लिखे नहीं, step 1 start हो गया, then next, मतलब अभी हम लोग start बोल दिये, मतलब हम काम शुरू किये, step 2 में जाते, step 2 में take required amount of water in a container, container में required amount of water हमें लेना है, वो ले लिए, उसके बाद step 3 में light the gas stove, तो 2 में हमने क्या किया, एक container में पानी ले लिया है, और उसके बाद अब हम क्या करेंगे, gas stove on करेंगे, step 4 में जाते है, step 4 में हमारा जो काम है, put the container on the burner, फिर हम ने जिस container में पानी लिया था, उसको चड़ा दिये, gas के ओपर रख दिये, gas on है, तो process जो हम कर रहे है, बस उसको step by step हमको लिखते जाना है, जो इस पूरे process जब यह complete हो जाएगा, तो यह पूरे set of algorithm कहलाएगा, तो अब एक algorithm कहलाएगा, step 5, burner on हो चुका है, burner पे हम लोग पानी भी रख दिये है, container के थूरू, आप देखते है, number 5, put maggie and masala as per requirement, अब जितना maggie और जितना masala की जरुवत है, वो हम उसमें डाल दिये, और step 6 म में अब उसको हम थोड़े देर के लिए छोड़ दिये, give 2 minutes to boil, थोड़े देर के लिए 2 minutes के लिए वो boil हो जाए, step 7 में take off the container, वो maggie ready हो गया, अब हम container को हटा दिये वहाँ से, और क्योंकि maggie अब ready है, तो अब next step हमारा क्या होना चाहिए, next step of course, maggie निकाल के surf करना using a spoon, okay, और इस तरह से हमने एक पुरा maggie prepare कर लिया, तो यह maggie preparation का sequence में process बता रहा है, इसी को हम लोग algorithm बोलते है, at the end हम लोग stop लिखते है, algorithm जब भी mention करते हैं, तो overall thing is, कि यहाँ पे जो भी आप process देख रहे है, एक के बाद, एक के बाद, एक process लगाओ, process का details हम डाले है, कोई भी process है, वो अपने position पर ही रहेगा, उसके बाद, जो step 4 रहेगा, sequence में रहना चाहिए, इसी चीज़ को हम लोग algorithm बोलते हैं, तो यह algorithm का basic example मैंने आपको दिखाया, अप्धा flow chart के बारे हम लोग जान लेते है, flow chart is a type of diagram that represents a workflow process, a flow chart can also be defined as a diagrammatic representation of an algorithm, तो अभी हमने algorithm समझा, algorithm को जब ह एक diagrammatic representation में दिखाएंगे, diagram के form पे दिखाएंगे, तो वो हमारा हो जाएगा flow chart, ठीक है, तो flow chart का क्या-क्या mean diagram से पहले वो समझ लेते हैं, किस diagram का क्या, या किस symbol का क्या मतलब है, वो समझना इसके लिए, बहुत जरूरी है, तो start करते है, commonly use symbols, first point, यह जो oval shape है, या फिर यह shape, use कर सकते है, start और end बताने के लिए flow chart में, symbols बहुत important, flow chart में, जो symbol जैसे दिया है, उसको वैसे ही use करना है, next में हमारे पास input-output box, जब भी कुछ चीज़न लोग accept करते हैं, उसको input बोलते हैं, तो यह input-output box रहेगा, यह वाला, और result जब दिखाएंगे, तो वो output होगा, ज input में और हमारा क्या है, पानी चाहिए था, और उसके बाद मैगी और मैगी मसाला, बस यह input हुआ हमारा, output में क्या मिला, prepared maggie, वो result है, तो वो एक example मैंने आपको बताया, flow chart में भी जब हम लोग बनाएंगे, तो flow chart में देखेंगे, जो भी चीज़ हम कर रहे हैं, उसमें input-output में यह box use हो रहा है, start-end में यह दोनों में से कोई एक box use कर सकते है, next में देखेंगे process box, कोई भी काम कर रहे है, तो वो process box लगेगा, इसको a rectangle है, okay, it's a rectangle, then direction of flow, arrow देना होता है, वो हम आपको करके दिखाएंगे, कहां use होता है इसका, next मारे पास diamond decision box, diamond box जो है, वो decision बताता है जब भी हमको decision लेना होता है, तो यह box का use होता है, और connectors, connectors होता है, जब एक page खताम हो जाए और फिर भी आपको flowchart continue रखना है, तो आप next page में connector का use कर सकते है, end में, और next page में starting में, तो इसका भी use में आपको करके सब में, दिखाएंगे किस तरह से यह सब use हो रहा है, कहां कह connectors बहुत rare use होता है, लेकिन यह सब जतना है, यह सब basics, commonly used symbols है, flowchart के, जो use होगे, और हम अभी solve है क्या आपको दिखाएंगे, तो चलिए, अब हम लोग स्टार्ट करते है, solve करना, पहला question पर चलते है, कैसे algorithm लिखेंगे, और कैसे फिर उसका flowchart बनाएंगे, वह हम लोग दे देना है, तो algorithm start करते हैं, सबसे पहले start लिखेंगे, start हो गया algorithm हमारा, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो numbers है, उसको store कर देंगे, किसी variables में, जैसे कि 28 है, उसको store कर दिए, ए नाम से, और वैसे ही 16 है, उसको B नाम से store कर दिए, तो यहाँ पर क्या है, यह जो A और B है, यह name location हो जाएगा, variable कहला हैँ उके, सो बस यह कि 28 को कोई एक नाम दे देंगे, और 16 को कोई एक नाम दे देंगे, जितना numbers होगा, उसके लिए उतना variables हमें लेना होता है, तो जो numbers है, वह हम एक variable में store कर दिए, और यह जो numbers है वह खुझ में constant कहलाता है, तो generally प The numbers को variable में store स्टोर करते और बाद में फिर वेरियेबल को यूज करेंगे अब हम लोग जहां भी यूज करेंगे 28 नहीं बोलेंगे ए बोलेंगे और जहां भी 16 को यूज करना है वहाँ पर बी बोलेंगे करना है इस बर क्या करेंगे हम लोग लिख देंगे अडिशन कंप्यूटर कर देगा उसके लिए हमें कोई करने के जबरत नहीं है बस ए प्लस भी लिखेंगे तो ए में 28 है और बी में 16 है यह एड हो जाएगा और जो रिजल्ट आएगा उसको सम नाम से स्टोर कर रहे हैं अग लोगे इसको डिस्प्लेश भी करना है step four में जाएगे डिस्प्ले खरेंगे जाएगे तो प्रोसेस जो डोनम।ड Cambridge करने के लिए पहले दो लुग में चाहिए तो बनों को हम दो नाम से डुल से ले लिए लिए फिर उनको समाई खरने फर करके एक और नाम यानि एक और नेम लोकेशन में यानि की एक वेरियबल में सेफ कर दिए और उस वेरियबल को फिर हम डिस्प्ले कर दिए बस एक सिंपल सा प्रोसेस है दो नंबर एड हो गया बस उसके बाद हमारा खतम हुआ स्टॉप अब लोग इसका फ्लोचार्ट देखेंगे कि फ्लोचार्ट इसी का कैसे बनेगा तो अल्गरिधम को ही जब हम डिखाएंगे उसी को फ्लोचार्ट बोलता है तो पहले हम लोग यह स्टार्ट का जिसकि मैंने आपको पहले शिप्स बता दिया है तो यह स्टार्ट का शेप हो गए हमारा इसमें स्टार्ट लिख देंगे उसके बाद एरो मतलब next step उसके बाद हमारा यहां रहे हैं यहां लोग जो प्रोसेस कर रहे हैं रखते यह process box में रखते हैं आपे हम डिस्क्रिप्शन नहीं लिखेंगे सिधाएड करेंगे सो a plus b add कि और सम नाम से उसको store कर दिया मतब सम नाम का एक variable हो गया उसमें answer store हो गया तो a plus b का answer सम में store हो गया next step क्या करना है display करना है तो यहां print use होता है flow chart में हम लोग print command यूज करते हैं तो जब भी हम output को print करेंगे शो करेंगे तो मतलब इसमें यह box लगेगा शो करने के लिए इन पूर्पट बॉक्स जो है वह लगेगा पैर लोग्राम जतना भी मनें प्रॉसेस किया calculation किया calculation के लिए हम लोग यह box यूज कि लेकिन यह वाले में हम लोग जब डिस्प्ले कर रहे हैं तो हम लोगों इन पूर्पट बॉक्स यूज करना है जो कि प्रिंट सम क्यूंकि सम में हमारा answer श्टोर था सम में answer श्टोर था तो हम सम को print कर दिए बस हमारा काम complete हुआ और हम इसको end कर दिए तो यह हम दो नंबर को add कर लिए जहां number given तो अब next program देखते हैं हमें बोला है write an algorithm and draw a flow chart to add two numbers यहां भी दो number को add करने बोले हैं लेकिन यहां numbers given नहीं है तो जब numbers given नहीं है तो हम क्या करेंगे number input करेंगे मतलब हम लोग यह जो दो number हमें चाहिए add करने के लिए इसको accept करेंगे हमें कहीं से भी जो भी program run करेगा user column देगा तो यहां हमें वो नहीं सोचना है कि हम programming part पूरा यहां नहीं सीख रहे हम बस एक concept सीख रहे है जो कि algorithm and flow chart है तो हम बस यह समझना है कि दो number हम लोग किसी से भी accept कर लेंगे मांग लेंगे जो भी हमें add करने को बोल रहा है उसी से मांग लेंगे तो start करते हैं start उसके बाद सबसे पहला काम है वो number चाहिए तो read two numbers statement क्या लिखाएगा read आप यहां पर accept word भी use कर सकते हैं ठीक है read accept दोनों की word use होता है input भी कर सकते हैं कि यहां पर करेक्ट नहीं लगेगा read and accept is the better word so read two numbers as a and b तो यहां भी हम वही काम कर रहे है कोई भी दो number आएगा हमको नहीं पता क्या number है लेकिन पहला number को हम क्या नाम दे दिये और दूसरा number को बी क्योंकि number पता नहीं है इसलिए storing नहीं कर रहे हैं सिर्फ रीट कर रहे हैं तो a और b नाम से number declare हो गया उसके बाद हमारे पास add two numbers and store the result in some variable same part जो हम पहले किये थे number का नाम क्या था यह इस बार हमारे number का नाम इस बार भी है और दूसरा number का नाम भी है क्या number उसमें उससे हमें कोई मतलब नहीं है हम यहां लिख दिए read two numbers मतलब वो accept हो जाएगा नहीं से भी आ जाएगा input हो जाएगा next add two numbers and store the result in some variable तो हम यहां पर a plus b को add कि और again some नाम के variable में store कर दिए अब मेरा answer कहा है इसका सम में saved है जो भी answer हो पर वो सम में store है step four में हम सम को display कर दिए तस इतना ही करना है और उसके बाद stop सेम काम को हम flowchart में करेंगे start arrow the next input a and b यहां पर देखेंगे box change हो गया parallelogram आ गया पिछले वाले में यहां process box था क्योंकि हम यहां input कर रहे है मेरे पास values not given a and b तो हम दो variables में value input कर रहे हैं यहां लिखेंगे input यहां पर हम लोग input ही लिखते हैं तो input a and b parallelogram में आ गया अब values जब हम input बोल देते हैं तो हम यह मान लेते हैं कि उसमें कोई दो value आ गया होगा अब हमको बस a और b को add करना है again process है तो next क्या लगाएंगे a plus b so a plus b करके sum में store कर दिए सम में आ गया उसके बाद हम next क्या करेंगे answer को display करेंगे तो सम में हमारा answer सम को display करेंगे तो display करने के लिए print sum sum में store था sum print कर दिए बस काम हमारा complete हुआ flow chart का और यह end next question देखते है write an algorithm and draw flow chart to find area of a rectangle area of a rectangle formula यहां पर given हो सकता question में आपका not given हो so area is equals to length into breadth यह आपको याद रखना है formula यहां short में दिया हुआ a is equals to l into b same काम करना है मैं जो भी किये थे start again हम लोग formula के सिर्फ right part को accept करते हैं left part में तो answer calculation होता है तो हम लोग right part को accept करेंगे length not given है question में breadth भी not given है question में तो वह हम लोग accept करेंगे तो यहां लिखेंगे read length and breadth as l and b तो length and breadth हम read कर रहे हैं मतलब input ले रहे है as l and b तो length मेरा l कहलाएगा और breadth मेरा b कहलाएगा तो दो चीज हमारा आगया यह हम मान लेंगे इस step में length आगया breadth आगया अब हमें क्या करना है बस multiply करना जैसे add किये थे वैसी multiply करना step 3 में क्या होगा calculate area and store the result in a variable as a तो यहां पर हम क्या कर रहे है length और breadth को multiply कर रहे है और इसका answer को a में store कर दे रहे हैं आप किसी में भी store कर सकते हो आप यहां area पूरा सकते हो लेकिन यहां हम a लेकर करके store कर दिये तो अब length of breadth का जो product आया है जो की area है वो किस में store है ए में store है तो display किसको करेंगे ए को करेंगे display the value of a और इस तरह से हमारा काम complete हुआ stop flow chart देखते हैं इसका same easy type से बनेगा start input लेंगे यहां पर हमें length of breadth चाहिए तो input l and b लिख दिया हम पूरा statement भी लिख सकते थे length and breadth as a l and b लेकिन जनरली क्योंकि यह algorithm नहीं है यह flow chart है तो इस पर हम बोग short ही लिखते है और proper लिखते है प्रेसाइस लिखते है तो input l and b कर दिये तो length and breadth input हो गया l और b के नाम से अब क्या करेंगे अफकोस calculation करना है तो बस calculation part जो यहां है वही लिखना है l into b l into b किये और a में store किये अब flow chart में हम लोग into का sign asterisk देते हैं के because proper programming जब हम लोग करेंगे तो programming में multiply का जो sign है computer के लिए वो asterisk sign है तो यहां पर हम उसको use कर रहे है तो l into b कर दिये और a में उसको क्या किये store कर दिये a में answer इसका store हो गया उसके बाद हम किसको display करेंगे a को display करेंगे because a में answer आया है तो print a यहां पर दिख दिए print a multiply होके answer store कर देते हैं और उसके बाद end तो हमारा flowchart complete हुआ write an algorithm and draw flowchart to calculate simple interest simple interest निकलना है यहां में इसका formula given है P into R into T by 100 P for principle offer rate T4 time और si में इसको store कर देना है formula not given हो सकता है question में तो आप formula याद रखें okay next सबसे पहला काम है step one start flowchart के लिए sorry algorithm के लिए start then read principle rate and time यहां पूरा statement रिखेंगे read principle rate and time as PRT तो हम क्या कि यहां जो use की तो वही use कर लिए आप कोई भी alphabet ले सकते हैं यहां पर हम यहां पर principle rate time के लिए PRT ही use कर रहे हैं तो तीन चीज़ input हो गया है यहां पर मेरा principle P में आ गया rate R में आ गया और time T में आ गया calculate simple interest अब हम क्या कर रहे हैं simple interest को calculate कर रहे हैं और result को SI में store कर रहे हैं next step 4 display SI SI में हमने इसका answer store किया था तो SI को ही हम यहां पर display कर दे रहे हैं तो SI हमारा answer store था SI display हो गया ठीक है तो यह हमारा calculation complete हो गया principle rate और time का simple interest निकल गया तो हमारा काम complete हुआ stop इसके लिए अगर हमको chart बनाना flow chart तो पहले start symbols ध्यान रखेंगे यह ओवल सब symbol है उसके बाद input ले रहे हैं PRT को तो यहां लिखेंगे PRT input में symbol क्या लगा है हम यहां पर parallelogram okay input के लिए then next is process box क्योंकि यहां पर calculation की process box लगता है तो P into R into T by 100 calculation कर दिया और answer को SI में store कर दिए display करेंगे अब हम लोग इसका result print SI कर दिए तो SI हमारा display हो गया because हमारे पास जो value है वो SI में stored था तो last time हमारा end हो गया यह तो इस तरह से यह question भी हमारा complete हो गया write an algorithm and draw a flow chart to calculate volume of a cuboid again same चीज है length into break into height हमको करना है और value यहां पर given length करेंगे से multiply करेंगे और height तीन चीज यहां पर है तो मतलब यह तीनों को given है not given है तो मतलब यह तीनों को read करना पड़ेगा तो पहला काम है start दूसरा step है हमारा क्या read करना length breath and height as length as lb and h तो हम क्या कि length को l के तरह read कर लिए और breath को b and height h मेरे लिए तो तीन अलग-अलग variable define करके हम उसको accept कर लिए तो अब length हमारा l कहलाएगा breath b कहलाएगा और height h कहलाएगा बस इसके बाद क्या करना है formula put करना है calculate value and is a volume and calculate volume and store the result in a variable as V तब हम लोग क्या कर रहा है यहां पर length into breath into height जो की formula given है तो आपको याद रखना है formulas length into breath into height हम कर दिया है यहां पर result volume में आ गया और display the value तो यह हमारा V जो value of V है वो display हो रहा है because answer हमारा किस में store है V में store है तो V हमारा display हो गया stop इस तरह से हमारा यह portion भी complete हुआ next हमारा flow chart है इसमें flow chart भी इसका draw कर लेंगे बहुत ही simple flow chart इसका input ले रहे है L B और H क्योंकि हमारे पास यहां पर तीन चीज़ा input के लिए input के बाद हम लोग को क्या करना है process box लगाएंगे calculation करना है L B और H को multiply कर दिए V में store किये as volume तो V में store कर लिए और फिर V को हम क्या करेंगे display कर देंगे तो हमारा print V कर दिए तो answer जो V में store हुआ था वो display हो गया और flow chart भी हमारा complete हो गया write an algorithm and draw a flow chart to calculate circumference of a circle c equals to 2 pi r तो यह हमारा formula है 2 pi r जो कि circumference of a circle calculate करने के लिए होता है तो बहुत simple start read radius as r तो radius को हम लोग r नाम के variable से store कर रहे है r नाम के variable मान रहे हैं आपे radius के लिए उसके बाद calculate circumference and store the result in variable as c circumference का बस formula लगा देना है हमें 2 into 22 by 7 pi जो है उसका डारेक्ट वैल्यू है 22 by 7 क्योंकि उसका value होता है तो हम वो यहां लिख देंगे और into r कर दिए तो formula यहां पे fit हो गया और उसके बाद इसको c में store कर दिए c में आ गया step 4 में display the value of c तो c का value को display कर दिए and store similar way में flow chart बनेगा start सबसे पहले input r होगा तो input r कर दिए input box लगा है यहां पे उसके बाद process होगा हमारा तो process के लिए process box लगेगा 2 into 22 by 7 into r यहां multiply a strict में दिए और c में store कर दिए c में store हो गया उसके बाद हमको display किसको करना c को करना है of course तो print c answer display हो गया and then end यह हमारा एक और flow chart complete हो गया next question write an algorithm and draw a flow chart to check a person can vote or not यह थोड़ा different है यहां पे हम एक और नया symbol का भी use करेंगे तो पहले हम लोग रिखेंगे कि जहां पर conditional statement होता है जैसे कि हमारा check a person can vote or not यहां calculation यहां पर हमने check करना है कि कोई person vote कर सकता है या नहीं कर सकता calculation नहीं है तो इसको कैसे बनाते पहले हम लोग इसका algorithm रिखेंगे start अब कोई vote कर सकता है या नहीं कि kis बात से पता चलतRE है सबसे पहले simplest वह पता चलता है उसका age जरी अगर उसका age 18 या 18 से बड़ा है ज्याद़ा है तो मतलब वोट कर सकता है otherwise रिखेंस नहीं कर सकता है तो यहां को सबसे पहले पढ़े इस तो तो means यहां को दिया नहीं होता है question में कोई formula कि हमें क्या input करना है यहां जो उसका details दिया है उससे समझना होता है कि हमें input क्या करना है जैसे कि person can vote or not में हमें age input करना है बस age से पता चल जाए तो सबसे age is greater than equal to 18 तो यहां पर हम क्या लगा रहे statement क्योंकि हमको पता नहीं है उसका age क्या है बस age नाम से store है जो भी value user डालेगा runtime पर उस time पर हमारे पास age में कोई भी value है उसका age कुछ भी हो हमको पता नहीं है क्या है तो हम यहां पर अगर यानि की if statement लगाए इस ग्रेटर देन एकवल तो 18 मतलब अगर उसका 18 या 18 से जादा रहा तो मतलब क्या डिस्प्ले करना है दें डिस्प्ले परसंगे और वाइस डिस्प्ले परसें के नौट तो यह statement पूरा हमें लिखना है यही अल्गोरिदम होता है तो 18 या 18 से जादा अगर उसका यह है त परसंगे परसंगे और यह पार्ट कंप्रीट हो गया स्टेप फूर में स्टॉप इसका फ्लोचार देखते है फ्लोचार्ट में सबसे पहले स्टार्ट अफॉस हमें पहले एज चाहिए तो इन्पूट एज डे लेंगे उसका अब उसके बाद यहां पे नया बॉक्स होई है ओरी वेजड का अगर में सब्सक्राइब इसका दो ने कि डाइमन बोक्स तभी लगाते जब का होता है तो यहां पर यह बात सच होता है तो इसका तो पर्सेंट कैन वोट तो प्रिंट हो रहा है परसेंट कैन वोट तो स्क्रीन पर आजाएगा परसेंट कैन वोट लेकिन अगर मान ले कि यह बात सच नहीं है यूजर जो भी एज वहां पर हरें तो वहां पर हम दोग क्या डाइग्राम पर्सीं परसेंट कैन वोट तो अगर यह एच एटीन बड़ नहीं है तो ईसके के बाद दोनों ही पार्ट से दोनों ही तरफ समझाएंगे एंड की तरफ और वो एंड मतलब खतम होगा तो यह हमारा एक स्टेटमेंट का फ्लो चार्ट था राइट अरफ फ्लो चार्ट तो चेक नंबर इस पॉजिटिव और नगेटिव यह कैसे पर चलता है बहुत सिंपल यह से पहले वाले कोशन में अभी जो देखेंगे इसमें हम लोग 0 से कंपेर करेंगी कोई भी नंबर 0 या 0 से बड़ा है उसको पॉजिटिव मानेंगी और जो 0 से छोटा है वो नगेटिव चाहेगा तो स्टार्ट सबसे पहले क्या करना है क्योंकि यहां चेक नंबर बोला है मतलब एक नंबर हमें चाहिए उसी को चेक करेंगी कि वह पॉजिटिव है या नगेटिव तो नंबर लेंगे रीडर अन नंबर हो गया एन हमारा तो यहां पे यूज़ किये हैं तो अन में वह नंबर स्टोर है यह समझ लेना अब अब एन इस ग्रेटर देंजिटर अगर एन जो है वह ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है जिरो के बराबर है या जिरो से बढ़ा है तो क्या स्क्रिन पर चाहिए पॉजिटिव नंबर अधर्वाइस डिस्प्ले नंबर से चोटा है तो उसको डिस्ट्राइब कर दिये पूरा यहां पर हम और फिर स्टॉप हमारा खतम हो गया सेम पिछले वाले जैसा ही है बस यहां वैल्यू क्या हो गया जीरो से स्टार्ट उसके बाद हम देखेंगे इन्पुट एन नंबर हमारा आ गया अब नंबर को देखना है कि वह हमारा जीरो से बड़ा है या नहीं तो डायमंड बॉक्स एन गेटर दन इकवल टो जीरो अगर गेटर दन इकवल टो जीरो है तो क्या प्रिंट होगा पॉजिटिव फौन नंबर प्रिंट हो गया और ये काम कम्रीट हुआ एंड चला बगया लेकिन अगर नबर गेटर दन जीरो नहीं हुआ तो फॉलस और रहेगा यहां पर जीरो नहीं है तो फॉलस रिबेटेव नंबर हो गया तो यह दो यह इधर चले का And यह यह इदर चले गया ध tah ylene प्रिंट के लिए आप देख रहे हैं यहाँ पर हम प्रिंट walked used किये हैं box इस Bitcoin के लिए इंपोटनटा है डाइमंड बॉक है 52 करने करने के लिए रहना है वो कैसे पते चलता है बहुत सिंपल है को भी नंबर अगर two से कट जाए डिवाइड हो जाए और रिमेंडर उसका जिरो आ जाए तो वह इवें हो जाता है अधरवाइस वह ओड होता है तो मतलब यहाँ मों को किसी कोई भी नंबर लेना है और उसको two से divide कर देना है देखना है कि remainder उसका zero आ रहा है या remainder को check करना है zero आया तो even हो गया नहीं आया तो odd होगया तो हमें चाहिए का सबसे पहले number चाहिए तभा ही तो हम बताएंगे वो even है क्या और सबसे पहले क्या करना actual में हमको इसका remainder answer में चाहिए इसमें भी डिविजन ही होगा यह percentage operator है जिसको मौडलस operator बोलते हैं काम यह करता है remainder देनेगा तो यहां पर हम जब मौडलस operator लगाते हैं तो वह हमें remainder देता है तो जो और वह 2 से डिवाइड हो रहा है अगर 5 इस्टोर होता और वह 2 से डिवाइड हो रहा है तो remainder 1 आएगा तो यह equal नहीं होगा ठेक है तो otherwise वाला पार्ट में जाके क्या display होगा और नमबर लेकिन अगर यहां यहां को 4 मान ले एक्जामपल में तो 4 divided by 2 करेंगे remainder 0 आएगा तो मॉडलस operator क्या करता है पसिंदेज का साइन जो हम यहां दिए वो क्या है मॉडलस operator है और वो क्या करता है वो हमारा remainder देने काम करता है तो remainder यहां पर 0 जब हो जाएगा तो वह इवें नमबर प्रिंट करेगा अदरवाइस और नमबर प्रिंट करेगा क्लियर है नेक्स स्टेप 4 स्टॉप तो हमारा काम यहां पर कंप्रीट हो गया पस यहीं चेक करना था आप फ्लोचार्ट में देखते हैं स्टार्ट नमबर चाहिए हमें तो इंपूट नमबर लेंगे परलोग्राम बॉक्स में दे यह बाद सच हुआ कि एंड को जब डिवाइट किये टू से तो रिमेंडर जीरो आया यह बाद सच होता है तो जाएगा और क्या प्रेंट होगा इवन नमबर और उसके बाद प्रोग्राम एंड मतलब कि यह फ्लोचार्ट एंड हो जाएगा लेकिन अगर यही चीज हमारा सब्सक्राइब तो नमबर अगर डिविजन के बाद रिमेंडर वन दे या कुछ भी रिमेंडर दे तो मतलब वह इवन तो नहीं है तो वह चला जाएगा हमारा फॉल्स और में और फिर यह एंड हो जाए तो यह एक और फ्लोचार्ट में कम्प्रीट कर लिया नेक्स देखत है क्या देखते हैं तो इनमबर में पस्तों तीन नमबर नियुंगे से कोई भी नमबर नियुक्ण है तो हमको तीन 15 रिद्ध करना पहला तो यह क्लियर हो गया तो नमबर रिड रिड करते हैं ड्यक्री नमब्रएशं B & तो हमने तीन नमबर रीड कर लिया अब उसके बाद यहां लोग step by step दखेंगे कि हम लोग क्या कर रहे हैं okay तीन नमबर हमारे पास आ गया पहरा नमबर एदुसरा नमबर एदुसरा नमबर एदुसरा नमबर सी सबसे बढ़ा है अगर मेरा यह सबसे बढ़ा हो गया और इस सबसे हो गया तो क्या करेंगे एक वैल्यों डिस्प्ले कर देंगे एक हमारा सबसे बढ़ा हो गया इसके बाद हम सीधा लेकिन अगर सपोस्ट करें यह वाला इफ फॉल्स हुआ तो फिर हमें बी को चेक करना पड़ेगा कि वह सबसे बड़ा है कि नहीं तो उसके लिए हमें स्टेप पूर लिखे है उसमें क्या है हमारे पास इफ बी ग्रेटर देन एंड बी ग्रेटर दें सी तो हम यहां पर क्या बी ए से भी बड़ा है और बी सी से भी बड़ा है दोनों से बड़ा अगर है तो बी डिस्प्ले हो जाएगा और अगर बी डिस्प्ले हो गया तो भी हम स्टेप सिक्स में जाएंगे स्टेप सिक्स हमारा एंड स्टेट्मेंट है ठीक है तो वह सिदा हम एंड पर चले जाए है लेकिन अगर हमारे पास यह दोनों ही statement true नहीं हुआ मतलब a भी सबसे बड़ा नहीं हुआ a सबसे बड़ा नहीं हुआ वी सबसे बड़ा नहीं हुआ तो it means कि हमारा c क्या है सबसे बड़ा simply है तो it means हम सीधा फिर display the value of c as greatest कर दिया तो यहां पर होगा क्या last में step end कर देंगे तो यह हमारा stop हो गया step 6 में अब यहां पर हम go to statement का एक use किये तो algorithm में हम लोग go to statement का भी use करते है go to word use करते है जब हमें direct jump करना होता है तो अगर हम यह मान के चले कि a मेरा सबसे बड़ा number था तीन numbers में में से a b c में से अगर a सबसे बड़ा number होता है a b से भी बड़ा होता है a c से भी बड़ा होता है तो यह display हो जाएगा और सीधा मेरा जो algorithm का part है वो step 6 में चला जाएगा बीच का 4 और 6 दोनों को ignore कर देगा क्योंकि हम यहां पर क्या लिख दिए step 6 पर यह execution तभी होगा जब हमारा यह condition fulfill होगा a b से बड़ा होना चाहिए a c से बड़ाना चाहिए otherwise यह step 4 में जाएगा यहां फिर चेक करेगा कि b a से बड़ा है की नहीं b c से बड़ा है की नहीं अगर यह fulfill हो गया तो b display होगा और वो सीधा कहां चल जाएगा step 6 में stop step 5 उससे में skip हो जाएगा otherwise अगर यह दोनों ही statement true नहीं होता तो last statement जो step 5 में जाएगा और यहां पर डारेक्ट कर देगा डिस्प्ले वैल्य ओफ सी ग्रेटस्ट तो सी डिस्प्ले हो गया यह और भी बड़ा नहीं है तो सी अफकॉस बड़ा है और इस तरह से हमारा algorithm complete हो गया flowchart में हमारे पास जो पार्ट है start सबसे पहले हम लोग ABC तीन नंबर रीड लेना है तो input ABC तीन नंबर को हम लोग read ले लिए उसके बाद हमें क्या करना है चेकिंग करना है तो सबसे पहले diamond box चाहिए a greater than b and a greater than c अगर यह बात सच हुआ यह B से भी बड़ा है तो true execute हो जाएगा और सीधा यहां पर print a कर देगा क्योंकि यह सबसे बड़ा है जो कि हम जैसे यहां लिखे तो वैसा ही इस diagram को भी बनाया गया तो यह print a हो गया similar way में अगर यह false हो गया यह B से बड़ा और a c से बड़ा दोनों case में वो true नहीं हो पाया और यह false हो गया तो इसका false hand में फिर हम को आगे b को check करना पड़ेगा तो हम false hand लेंगे तल यह end हो गया यह part उसके बाद false hand लेंगे false hand में हम फिर check करेंगे b greater than a and b greater than c तो आब हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि b जो हमारा है वो a से बड़ा है और b जो हमारा है वो c से बड़ा है इतना तो clear होगे कि यहां तक हमारे पास a सबसे बड़ा नहीं था तो फिर हम b सबसे बड़ा है यह चेक कर लिए अगर हमको b सबसे बड़ा मिल गया तो हम क्या करेंगे b को ही print कर देंगे तो true hand ला करके इसका true hand होगा वो b print हो जाएगा ठीक है लगिन अगर यह भी false हो गया कि b सबसे बड़ा नहीं निकला तो it means कि हमारा जो last number था that is c वो सबसे बड़ा हो गया है तो वो हमारा display हो जाएगा तो false hand प हमेशा सभी लाइनिंग जो true false जितना भी हो वो सभी आखरी में end के तरफ जाके कोई भी लाइन ग्लांक न चुट जाए ठीक है आखरी में end तक में जाना है खतम हो जाना है उसको ठीक है राइट और फ्लो चार्ट टु फाइंड प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट ह के लिए पहले तो यह पता होना चाहिए कि हमारे पास CP और SP क्या है ठीक है जो हमारा सेलिंग प्राइज और कॉस्ट प्राइज होता है खईदे कितना में दोनों में फिर यह देखना है कि बड़ा कौन है अगर खईने का अदाम जादा है तो लॉस हो गया अगर बेचने का सकता है या तो CP बड़ा हो जाए या तो दोनों बड़ाबर हो जाए तो उन तीनों के लिए यहां पर मैंने स्टेप्स लिखा रहें स्टेप त्री में हम लोग करेंगे इप सीपी लेस देन एस्टेन गो टो स्टेप सिक्स तो अगर हमारा सीपी छोटा हो गया स्पी से करेंगे यहां पर प्रॉफिट निकालने के लिए स्टी माइनस सीपी उसको प्रॉफिट में ही सेफ कर दिये फिर प्रॉफिट परसेंट का फॉम्ला लगा है प्रॉफिट बाई सीपी इंटू हंडड़ और पीपी में पीपी नाम का जो हम वेरेबल यूज किये हैं पीपी पीपी में आया step 8 में जा करके हम डिस्प्ले कर दिए पीपी को यानि profit person को और फिर हम सीधा step 11 में जा करके algorithm को end कर दिए तो यह तब का बात हुआ जब हमारा SP बड़ा है अगर हमारा SP बड़ा नहीं है तो फिर हो सकता है हमारा CP बड़ा हो तो step 4 में मुझको चेक किए इस पी और फिर अगर यह बात सच हो जाता है कि CP जो है वह हमारा SP से बड़ा है यह बात अगर सच होता है स्ट्प्मेंट होता है कि CP SP से बड़ा है तो हम चल जाएंगे step 7 में जहां हम लॉस को कैलकुलेट किये तो step 7 में कैलकुलेट loss percent एंद देन गो तु step 9 तो पहले हम लोग क्या करेंगे लॉस निकालेंगे CP माइनस SP लॉस ने स्टोर हुआ फिर लॉस बाइचीप इंटू 100 किये फॉमुला के of LP और फिर हम एंड कर दिये मतलब स्टॉप कर दिये go to step 11 तो ये लास्ट केस इसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर ये भी ट्रू नहीं हुआ कि CP SP से बड़ा नहीं है तो मतलब क्या है CP और SP दोनों बराबर CP और SP अगर SP बड़ा नहीं है है CP बढ़ा नहीं है तो लास्ट मतलब क्या कि दोनों बराबर है तो उसके लिए हम step 10 में डिस्प्ले किये कोई अप्रोफिट कोई लॉस नहीं है तो step 10 यहां से go to कर दिए और डिस्प्ले कर दिए no profit no loss यह डिस्प्ले हो जाएगा और फिर इसके selling price as CP and SP तो input लिए CP and SP after this checking है CP और SP के बीच का checking है तो हम पहले क्या check कर रहे है कि SP बढ़ा है CP से या नहीं तो SP is greater than CP or not तो if SP greater than CP true किये और सीधर चले गए profit क्योंकि अगर सच हूँ SP बढ़ा है तो profit निकालेंगे SP माइना CP कि यह profit निकल गया profit निकलते ही profit percent निकालना है हमें तो इसके ठीक बात profit percent होगा profit percent के लिए profit by CP into 100 करके PP में save कर दिए और फिर हमारा final answer PP में है तो PP को display कर देंगे तो print box लगाए यहां पर टाइलोग्राम वाला और प्रिंट पीपी कर दिए और यह हमारा एक part end हो गया तो यह हमारा इस case में अगर profit होता है तो यह end हो गया लेकिन अगर यह बात सच नहीं होता है कि SP बढ़ा नहीं है सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो वह सकता है SP छोटा वह सब्सक्राइब से उसके लिए हम करेंगे false part if SP less than CP अब यहां पर क्या है CP जो है वो बड़ा है SP से अगर हमारा CP बढ़ा होता है SP से तो हमारा यह loss हो जाएगा फिर हम loss calculate करेंगे process box लगाएंगे कि calculation है तो यहां पर loss is difference to CP minus SP calculate कर दिये loss निकल गया फिर loss परसेंट निकालेगे loss by CP into 100 LP में store कि अब LP को हम लोग print कर देंगे loss percent निकल चुका है तो अब हमारा यह answer print हो जाए तो print LP और यह end of way तो अगर यह यह part हमारा true हहता है तो यह ऐसे बन गया profit अगर यह part हमारा false हो जाता है तो yep pass relations Ho सकता है इसलिए यहां पे चेक्टिए यह के लिए और हम loss में हैं सही ईसको लग जाक वहाइगा क्भी अज़र दिदा करेगा की जोislosaur नो लस सिधा बिवकर करेका कोई निकल गया फाइनल में और फिर ये भी एंड के तरफ चाहिए तो इस तरीके से हमारा ये पार्ट भी कंप्लीट हुआ तो आयोप आप लों को अल्गोरिदम और फ्लोचार्ट समझ आ गया होगा कैसे यह वर्क करता है कुछ प्रोग्राम से मैंने आपको इस पर कुछ कोशन्स भी करवा दिया है